Hello everyone, thanks for watching your favourite YouTube channel IELTS Plaza. Welcome back in another video. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IELTS के एग्जाम्स के बारे में, आईडीपी के बारे में बात करेंगे, देखेंगे IELTS में बच्चों के साथ क्या अनफेयर हो रहा है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं कहना चाहूँगा कि अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को आपने ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि एक हर एक मॉड्यूल में जो भी आपको प्रॉब्लम आ रही है उसके जो टिप्स एंड ट्रिक्स है हम आपके साथ शेयर करेंगे। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट कर कर बता सकते हैं, आपकी जो प्रॉब्लम का सोल्यूशन है हम वीडियो बनाकर देने की कोशिश करेंगे। और, और भी काफ़ी बेनिफिट है चैनल को सब्सक्राइब करने के, तो चैनल को इग्नोर मत करना, सब्सक्राइब जरूर से कर लें। और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि आज के टाइम में जो IELTS के एग्जाम है ये काफ़ी रिपीट हो रहे हैं, और हमने भी टास्क टू और रीडिंग का जो पीडीएफ है वो तैयार किया है। और लो जो लास्ट हमारा एग्जाम था ट्वेंटी एट जैन का, उसमें मैं आपको दिखाता हूँ कि हमारे मटेरियल से क्या रिपीट हुआ है। मॉर्निंग स्लॉट का टास्क टू, इवनिंग स्लॉट का फर्स्ट टास्क टू और इवनिंग स्लॉट में दो टास्क टू आए थे और दूसरा भी हमारे मटेरियल में था जी हमारे पीडीएफ से रिपीट हुए हैं। और ट्वेंटी एट जैन मॉर्निंग स्लॉट के जो दो रीडिंग के पैसेज हैं वो भी हमारे पीडीएफ से रिपीट हुए हैं। अगर आपको ये दोनों पीडीएफ बाय करने हैं तो काफ़ी कम प्राइस में आपको मिल जाएंगे। आप हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, इंस्टाग्राम आईडी का link मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। अगर आप इंस्टाग्राम यूज़ नहीं करते तो ईमेल आईडी मैंने डाल दी है, तो वहाँ पर आप मेल कर सकते हैं, ठीक है। तो फिर स्टार्ट करते हैं आज की ये इंपॉर्टेंट वीडियो। तो अभी अभी हमें एक कमेंट रिसीव हुआ है। इस कमेंट में इस बच्चे ने हमसे पूछा है कि सर जो ई आर होती है, रिवैल्यूएशन होती है, उसका कोई फ़ायदा है या फिर नहीं। मैंने पहले दो बार एग्जाम दिया था, उसमें मेरे जो राइटिंग में सिक्स बैंड आए थे, बट अभी जो थर्ड टाइम एग्जाम दिया है उसमें मेरे राइटिंग में फाइव पॉइंट फाइव बैंड आए हैं। इनकी बात जो हम बाद में करेंगे, उसके पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो आईडीपी है वो आपके साथ कैसे गेम खेल रही है, कैसे आपकी लाइफ के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। ईओआर जिसके बारे में आपको पता ही होगा, जिन बच्चों को नहीं पता उनको मैं बता देना चाहता हूं कि आपका जो एग्जाम होता है लिसनिंग, रीडिंग, राइटिंग और स्पीकिंग, ठीक है, उसके बाद आपका जो रिजल्ट आता है, कई बार बच्चे अपने रिजल्ट से सेटिस्फाई नहीं होते, उनको लगता है कि मैं ज़्यादा बैंड्स को डिजर्व करता था, करती थी, और वो अपने एग्जाम को दोबारा से रीचेक करवा सकते हैं। इसकी जो फीस होती है अप्रॉक्सीमेट इलेवन थाउजेंड, और आप लिसनिंग, रीडिंग, राइटिंग और स्पीकिंग चारों मॉड्यूल की जो यू आर है इसी फीस में फिल कर सकते हैं। बट मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा कि आपको राइटिंग और स्पीकिंग की ही जो यू आर होती है वो फिल करनी चाहिए। तो अगर आपका बैंड स्कोर इंप्रूव हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है, तो आपकी जो फीस है वो रिफंड भी कर दी जाती है। उसके पहले हम बात करेंगे कि आईडीपी क्या कर रही है, क्योंकि जो ई आर होती है उसमें क्या होता है कि मान लीजिए आपका बैंड स्कोर राइटिंग में फाइव आया, आप सेटिस्फाई नहीं है, आपको लगता है कि मेरी राइटिंग तो बहुत अच्छी हुई थी, आपने ई आर फिल कर दी। अब जो आपका राइटिंग का मॉड्यूल था वो जिस एग्जामिनर ने आपको फाइव बैंड दिए थे वो चेक नहीं करेगा, कोई और एग्जामिनर आपकी जो राइटिंग को दोबारा से रीचेक करेगा। और जहाँ तक हमें ये भी देखने को मिला है कि कुछ बच्चों का बैंड स्कोर फाइव से सिक्स भी हो जाता है, जे केस भी हमें ई आर में देखने को मिलते हैं। अब देखो आईडीपी का जो एक एग्जामिनर है वो तो आपको फाइव बैंड दे रहा है और दूसरा जो एग्जामिनर है वो सिक्स बैंड दे रहा है। क्या आईडीपी अपने एग्जामिनर को ये नहीं बताती कि आपने एग्जाम को कैसे चेक करना है?
और जो आईडीपी है उसने पहली बार अपने जो पहले एग्जामिनर पर जिसने आपको फाइव बैंड दिए उस पर यकीन किया और आपको फाइव बैंड दे दिए, और दूसरी बार अपने दूसरे एग्जामिनर पर यकीन किया और आपको सिक्स बैंड दे दिए। जब आपको सिक्स बैंड दिए तब उस वक्त आईडीपी ने अपने पहले एग्जामिनर से ये नहीं पूछा कि आपने इस बच्चे को फाइव बैंड क्यों दिए हैं। अगर आपको यकीन नहीं है कि अगर आप जो स्टूडेंट से इतनी फीस लेते हैं, अप्रॉक्सीमेट 15,500 फीस होती है IELTS के एग्जाम की, तो राइटिंग का मॉड्यूल आप पहले ही दो बार रीचेक करवा लिया करो, दो बार चेक करवा दो अपने एग्जामिनर से, क्योंकि एक बार अगर आपको लगता है कि कई बार गलती हो जाती है, बल्कि गलती भी कितनी बड़ी, एक एग्जामिनर आपको फाइव बैंड दे रहा है और दूसरा सिक्स बैंड दे रहा है, ये कुछ मतलब कि कह सकते हैं कि ड्रामा किया जा रहा है, आपसे पैसा लूटा जा रहा है। इसमें पैसा कैसे लूटा जाता है, क्योंकि काफ़ी जो बच्चे होते हैं वो डर जाते हैं, उनको लगता है कि यार क्या ई आर फिल करेंगे, बैंड स्कोर तो इंप्रूव होने नहीं वाला, चार हज़ार डालकर IELTS का एग्जाम फिल कर देते हैं। क्योंकि हमारी जो फैमिलीज होती हैं वो मोस्ट ऑफ दी जो पंजाब में फैमिली है, पूरे इंडिया में ही कह सकते हैं हम मिडिल क्लास फैमिली के लोग होते हैं, हम डरते हैं, थोड़ा सा रिस्क लेने से डरते हैं, क्योंकि यार हमारे घर की जो फाइनेंशियल कंडीशन होती है वो ऐसी ही होती है और आईडीपी इस चीज़ का फ़ायदा उठा रही है। मेरा जो ओपिनियन है, बाकी आप बता सकते हैं कि आपको कैसा लगता है, बट मैंने सोचा कि ऐसा कुछ चल रहा है, एक एग्जामिनर तो आपको फाइव बैंड दे रहा है, दूसरा आपको सिक्स दे रहा है, अगर आपको इतना पैसा आप ले ही, जो अपने इतना पैसा आप ले रहे हो तो आप क्यों बच्चों के साथ खिलवाड़ कर रहे हो। आप पहले ही अपना जो राइटिंग का मॉड्यूल है वो दो एग्जामिनर से चेक करवा दिया करो ताकि बच्चों की ज़िंदगी ख़राब ना हो, क्योंकि मैं पहले ही मैंने आपको बताया कि बच्चे डर जाते हैं और वो दोबारा से जो IELTS का एग्जाम है वो फिल कर देते हैं और कई बार उनका जो दोबारा बैंड स्कोर नहीं आता, बट जो उनका पहला एग्जाम था वो अच्छा गया होता, वो डर जाते हैं कि क्या ई आर फिल करेंगे, उन्होंने ई आर फिल नहीं करी और उनका जो रिजल्ट है वो अगले जो एग्जाम थे उसमें अच्छा नहीं आया, तो इस वजह से उनकी जो ज़िंदगी है वो पूरी ख़राब हो जाती है। और रही बात इनकी, इन्होंने जो पूछा है कि सर क्या मुझे ई आर फिल करनी चाहिए, तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आपने देखना है कि आप राइटिंग में कर कर के आए हो, ठीक है। आप देखो कि आपने क्या लिखा है, आपकी राइटिंग में कोई मिस्टेक तो नहीं, आपने जो उनसे जो टास्क में पूछा गया था कि आपने वो लिखा है। अगर आपको लगता है कि हाँ मेरी राइटिंग पूरी सही हुई है, जो मैंने अपने इंस्टीट्यूट में राइटिंग करती थी सेम मेरी वैसी हुई है, एक बार ट्रेनर से बात कर लो कि आपने कुछ बड़ी गलती तो नहीं कर दी। अगर वो कहते हैं कि हाँ सब ठीक है तो आप ई आर फिल कर सकते हैं, आपको रिस्क ले लेना चाहिए। बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या सोचते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपना जो ओपिनियन है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर से शेयर कर देना। Thank you so much.